28 मही 2023 को प्रधान मंत्री मोदी जी नए संसर्थ भवन का उद्गाटन करने वाले हैं गाइस बिलीव मी और नॉट ये नया पार्लामेंट बहुत ही शांदार और न्यू टेक्नोलोजी से भरपूर है इतना आलिशान है ये नया संसर्थ भवन और सुविदाओ के आगे तो विदेशी पार्लामेंट भी हो गया है फिल आज के इस वीडियो में आपको न्यू संसर्थ भवन के अंदर टेक्नोलोजी से भरपूर नई ने जो जो फैसिलिटीज लगी है वो बताने जा रहा हूँ वीडियो बहुत ही इंटरस्टिंग है इल देंट जरूर देखना अब पसंद है तो लाइक कर देना लेट्स स्टार्ट संसर्थ भवन को लोकतंत्र का मंदिर कहते हैं और इस मंदिर का भवे बनाने के पूरे 96 साल बाद इससे फिर से एक नया रूप दिया जा रहा है संसर्थ भवन का काम मोटा मोटी पूरा हो चुका है अब परदानमंदरी मोधी जी इसका उध्गाटन 28 मई 2013 या निकल करेंगे संसर्थ भवन को लेकर आप सभी के मन में काई सवाल होंगे आखिर इसको बनाने की जरुद क्यों पड़ी और इसमें क्या क्या ऐसी नई फैसिलिटिस लगी है उस समय वहाँ सुविधाय रखे गए जिनकी जरुद थी उससे में उतना टेक्नलोजी बूम पे नहीं था इसलिए उसकी सुविधाय भी बहुत कम दी लेकिन आज की समय में तो पूरा चेंज हो चुका है अभी वर्तवान संसत भवन में लोग सबह में 550 और राज्य सबह में सिर्फ 240 सदस्यों की बैठने की विवस्ता है तो यह कह सकते हैं नए संसत में बहुत ही ज्यादा सीट्स है अधिकारियों के इनसार इसमें छे गेट और सावजिनिक वाले रास्तों में देश के अलग-अलग इस्सों के मूर्तियां और आर्ट ओवर्ख होंगे यहां देश में पूजे जाने वाले जानवरों की जलकिया भी दिखाई देंगी इनमें गरूर, गज, अश्व और मगर भी शामिल है ऐसा का जा रहा है यहां तीन गैलरी होंगी जो भारत की एत्यासिक से आधुनिक दौर की यात्रा करवाएगी इसे भावन के बीचों बीच में बनाए गया है इसके ओपर अशोक स्थम लगाए गया है यहीं नहीं, महात्मा गांधी, जोहान लानेरू, शुबाश चंद्रबोर्ष जैसे महान देश के प्रदान मंत्रियों की भी एक बड़ी तस्वीरों को यहां लगा जाएगा तो यह थे कुछ पॉइंट्स न्यू पार्लेमेंट बिल्डिंग के बारे में आपको कैसा लगा, कमेंट करके ज़रूर बताना और वीडियो को ज़रूर शेर करना से उन दे नेक्स्ट वीडियो, थैंक्स वाचिंग